कहाँ से इंस्पायर्ड है ओम राउत की रामायण? मेकर्स ने सच में दी रिश्वत। दोस्तों, ओम राउत की फिल्म adipurush सोशल मीडिया पर मीम मटेरियल बन चुकी है। फिल्म रिलीज होने के बाद से ही इंटरनेट पर इसकी जमकर आलोचना की जा रही है। तब पूरी डायलॉग से लेकर सीता को भारत की बेटी बताएं तक फिल्म कई विवादों में घिर चुकी है। अब इससे जुड़ा एक और विवाद सामने आ रहा है। कुछ लोगों का मानना है कि फिल्म की टीम कुछ सोशल मीडिया यूजर्स को फिल्म के नेगेटिव रिव्यूज डिलीट करने के लिए बदले में रिश्वत ऑफर कर रही है। दोस्तों, सोशल मीडिया पर कुछ यूजर्स ने ऐसे स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं जिसमें कि फिल्म के मेकर्स उनसे सोशल मीडिया से फिल्म का नेगेटिव रिव्यू डिलीट करने की मांग कर रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि इसके बदले में मेकर्स रिश्वत भी देने के लिए तैयार हैं। एक ट्विटर यूजर ने स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिखा, कुछ एजेंसियां मुझे टी सीरीज और adipurush की तरफ से मैसेज कर रही है और मुझसे भीख मांग रही है कि मैं अपने ट्वीट डिलीट कर दूं। इसके बदले में वो मुझे पैसे भी ऑफर कर रहे हैं। इस पर उस यूज़र ने कहा, सॉरी, आप लोग गलत इंसान से बात कर रहे हैं। वहीं एक अन्य यूज़र ने भी स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए दावा किया है कि मेकर्स ने उन्हें रिश्वत ऑफर की है। इस यूज़र ने लिखा, दरअसल adipurush की टीम मुझे फिल्म का पॉजिटिव रिव्यू देने पर प्रति ट्वीट पंचानवे सौ रुपये देने की बात कर रही है, पर मैं बिकाऊ नहीं हूँ। यहाँ ये भी बताना चाहेंगे कि फिल्म adipurush को लेकर बवाल इस कदर बढ़ चुका है ना कि actors ke putle कई जगह पर फूके जा चुके हैं। वहीं सर्व ब्राह्मण महासभा ने डायरेक्टर ओम राउत को नोटिस भेजकर सात दिनों के भीतर भीतर फिल्म से विवादित सीन हटाने और माफी मांगने की मांग की है और कहा है कि अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। डायरेक्टर ओम राउत ने इस फिल्म को लेकर अब खुलकर बात की है और अपने विचारों को पूरी दुनिया के सामने रखा है। तानाजी ऐसी फिल्म बना चुके ओम राउत से पूछा गया कि रामायण के किरदारों के साथ adipurush में ऐसी क्या गड़बड़ हुई कि हमें उनके रावण के सामने हमारा पुराना रावण अच्छा लगने लगा। ओम ने जवाब में कहा कि मैं प्रभु राम का बहुत बड़ा भक्त हूँ। इस फिल्म में हमने इतिहास के साथ कुछ गलत नहीं किया है। हमारा गर्वीय इतिहास है। हमने इतिहास को पूरी तरह से उसकी पवित्रता रखते हुए बनाया है। उन्होंने आगे कहा कि जब रामानंद सागर की रामायण हमने देखी थी तब तो मैं बहुत छोटा था। जब दूरदर्शन पर मैंने देखी और उससे मैं काफ़ी प्रभावित हो गया था। फिर उसके बारे में बहुत पढ़ा, काफ़ी कुछ जाना।
और जब वो रामायण देखी थी तो उसमें कुछ मॉडर्न टेक्नोलॉजी थी कि एक तीर आता है उसमें से दस होते हैं और फिर दस में से सौ होते हैं। ये सब हमने देखा नहीं था, ये हमारे लिए काफ़ी नया था, हमको ये पता नहीं था कि ऐसा भी कुछ होता है। तब के ज़माने में वो बहुत पॉपुलर हुआ था। और जो आप रावण की बात कर रहे हैं तो वो एक दानव है, उसे बहुत बड़ी मूछें करके उन्होंने दिखाया था। उस ज़माने का वो राक्षसी और आर्टिस्टिक रिप्रेजेंटेशन था रामानंद सागर का। लेकिन हमारा रावण वो है जो आज के ज़माने का है, आज का क्रूर राक्षस है। ओम राउत ने आगे कहा कि जिसने हमारी सीता मैया का हरण किया वो रावण, वो रावण क्रूर है, राक्षस है। तो आज के ज़माने में मेरे आर्टिस्टिक फीलिंग में मुझे राक्षस कैसा दिखता है, तो मुझे वो राक्षस ऐसा ही दिखता है। इसलिए हमने रामायण को कॉपी नहीं किया, बल्कि उसका न्यू वर्जन क्रिएट किया है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या ओम राउत का ये नज़रिया सही है? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.